नमश्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर चीनू अगरवाल हूँ, मैं एक मनोविज्ञानिक हूँ और फीलिंग माइंड्स नाम की संस्था की निदेशिका हूँ, मैं हेमा फांडेशन की ट्रस्टी भी हूँ दोस्तों, जीवन मुल्यों की चच्चा हमने अकसर सुनी है हमारे बच्चपन में, स्कूल में एक पीरिड होता था मॉरल साइंस, जहां पर हमें बताया जाता था कि हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए हमें सच बोलना चाहिए, हमें इमानदारी से काम करना चाहिए, हमें चोड़ी नहीं करनी चाहिए जैसे जैसे हम बड़े हुए हमने ये सोचा कि ये जो जीवन मूल्य है जिनकी हम चचा करते हैं ये उसे मॉरल साइंस के पीरिट तक सी में थे हम लोगों ने सोचा कि मनुवज्यान के द्रिश्टिकोन से इन मूल्यों की चचा करना इनको ठीक से समझना बहुत जरूरी हो गया है जिस तरह से हम जीवन मूल्यों के हनन को अपने चारो ओर देख रहे हैं खास कर ऐसी विशम परिश्टिश्यों में जहां पर जीवन और मरन का सवाल खड़ा हो गया था वहां भी हम बैमानी से बास नहीं आए ऐसे में ये जो मूल्य है ये हमारे हर वेभार हर सोच के पीछे की एक फाउंडेशन है ये समझना इस सोच से जीवन को जी पाना और देखना कि इसके विज्ञानिक पहलू क्या है दोस्तों मनोविज्ञान ये कहता है कि आप जो भी वेभार करते हैं वो आपके अपने मूल्यों से ही प्रेरित होता है बिना मूल्य के कोई वेवार ओही नहीं सकता जैसे एक भूका बच्चा किसी हलवाई की दुकान के बाहर खड़ा ये सोच रहा है कि क्या मैं इस मिठाई को खालू बिना पूछे या मांग के खाऊं या चुरा कर भाग जाऊं ये जो अपने मन में उसकी विचारों की उथल पुथल चल रही है वो अपने मूल्यों को ढूण रहा है अगर उसने अपने मन से अंतर मन से ये आवाद सुनी कि नहीं तुम अपनी भूख को सेहन करो पर बिना पूछे मत लेना चुराना नहीं तब वो अपने आगे के जीवन के वैवार में भी इसी कुशलता से मूल्यों पर चल पाएगा ये जो चुनाव है ये हमारे पास हर मोड पर होता है इस चुनाव को चुनने का साहस भर चाहिए मूल्यों को ठीक तरह से समझने के लिए मनोवज्यानिक, कांसिलर, जितने भी हमारे एजुकेटर है, शिक्षक, जितने भी हमारे पालक है और खुच स्टूडन्स भी इसको समझने के अपने वेवार में कैसे लाया जा सकता है कैसे हमारी मानसिक्ता हमारे मूल्यों पर ठीकी है कैसे हमारे सारे रिष्टे, हमारे सारा जीवन, हमारी सफलता, हमारी असफलता सब कुछ इन मूल्यों पर ठीकी है इसको जानने के लिए हमारे इस वेबिनार को अटेंड कीजिए जो है Foundations of Human Behavior which are Values ये 30 जून को होगा, समय होगा, शाम पाच बजे आप सभी का इंटरजार रहेगा नमश्कार